Hello friends, welcome to Sunbik classes. आज का वीडियो है बिहार के द्वारा चलाया जा रहा प्रमुख सरकारी योजनाएं जो परीक्षा उपयोगी बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें देखेंगे कि सात निश्चय पार्ट टू में कौन कौन सी योजना है, महिलाएं संबंधित कौन कौन सी योजना चल रहा है, गरीबी एवं बेरोजगारी निवारण हेतु कौन सा योजना शुरू हुआ है, समाज कल्याण पर्यावरण से संबंधित कौन कौन सी योजना है, सबके बारे में चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं शुरू से। सुशासन के अंतर्गत आत्मनिर्भर बिहार के लिए बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के दौरान घोषणा हुआ था सात निश्चय पार्ट टू 2020 से 2025 तक के लिए। कौन कौन से क्षेत्र साथ थे? तो वो क्षेत्र थे युवाओं के लिए, महिलाओं के लिए, सिंचाई में, गांव में, शहर में, संचार में, स्वास्थ्य में, ये सब सारे क्षेत्र थे कि क्या क्या चेंज हो गए। स्लोगन दिया गया था इन सात निश्चय में सातों के लिए। तो युवाओं के लिए दिया गया था युवा शक्ति बिहार की प्रगति, महिला में दिया गया था सशक्त महिला सक्षम महिला, सिंचाई में हर खेत तक पानी पहुंचाने के लिए, गांव में स्वच्छ गांव समृद्ध गांव, और शहर के लिए दिया गया था स्वच्छ शहर विकसित शहर, संचार के लिए कनेक्टिविटी होगी और आसान, स्वास्थ्य के लिए सबके लिए स्वास्थ्य सुविधा। 2 अप्रैल 2021 से बाल हृदय योजना भी जोड़ा गया। तो ये सात क्षेत्र कौन कौन थे? युवा, महिला, सिंचाई, गांव, शहर, संचार, स्वास्थ्य। इससे पहले भी सात निश्चय वन घोषणा हुआ था, 2015 से 20 तक चला था। वो विकसित बिहार के लिए बिहार विधानसभा चुनाव में 2015 के दौरान घोषणा हुआ था। कौन कौन? तो उसमें युवा, महिला तो सेम था, लेकिन उसमें बिजली था, जल भी था, गली नली, शौचालय, अवसर था। युवाओं में था आर्थिक हल युवाओं का बल। मुख्यतः क्या था कि शिक्षा, कौशल विकास एवं रोजगार के अवसरों पर बल देना। महिलाओं में था आरक्षित रोजगार महिलाओं का अधिकार, जो कि दिया गया सरकारी नौकरियों में महिलाओं को 35% आरक्षण। बिजली में था हर घर बिजली लगातार, जो दिसंबर 2018 तक सभी गांवों में विद्युतीकरण का लक्ष्य था, इसे पूरा कर लिया गया था। जल क्या है? हर घर नल का जल, बिहार के सभी नागरिकों को बिना भेदभाव स्वच्छ पेयजल उपलब्ध कराने का लक्ष्य था, जो लगभग पूरा हो गया। गली नली, हर घर पक्की गली एवं नाली, असंपर्कित गांव टोला को पक्की सड़कों से जोड़ने का लक्ष्य था। शौचालय में था शौचालय निर्माण, हर घर का सम्मान, सभी परिवारों को शौचालय उपलब्ध कराने का लक्ष्य था। नेक्स्ट था सातवां अवसर, अवसर बढ़े आगे बढ़े। प्रमुख उद्देश्य था व्यावसायिक एवं तकनीकी शिक्षा सहित उच्च शिक्षण संस्थानों की स्थापना करना। ये सात निश्चय पार्ट वन में था, जो 2015 से 20 था, और जो सात निश्चय पार्ट टू है वो 2020 से 2025 तक का है। नेक्स्ट देखते हैं महिला संबंधित क्या क्या योजना चल रहा है बिहार में। तो मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, जिसका प्रारंभ कब हुआ था? 2018 में, मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना।
इसका उद्देश्य था कन्याओं को उच्च शिक्षा हेतु प्रोत्साहन राशि देना, कन्या के जन्म से लेकर स्नातक तक कुल चौवन हजार एक सौ की धनराशि देना और एक परिवार में सिर्फ दो बेटियों को लाभ मिलेगा। दो फरवरी 2021 में इसे बढ़ाया गया कि इंटर जो पास करेगा उसे पच्चीस हज़ार, अविवाहित स्नातक को पचास हज़ार और विवाहित और अविवाहित दोनों के लिए ये किया गया कि जो स्नातक करेगा उसे पचास हज़ार, इंटर करेगा उसे पच्चीस हज़ार। नेक्स्ट चला मुख्यमंत्री बालिका साइकिल योजना के बारे में जानते हैं। ये कक्षा नौ में प्रवेश लेने वाले सभी छात्राओं को निःशुल्क साइकिल उपलब्ध कराना ये योजना चल रहा है महिलाओं के लिए, मुख्यमंत्री बालिका साइकिल योजना, कक्षा नौ में प्रवेश लेने वाले सभी छात्राओं को। नेक्स्ट देखते हैं बिहार शताब्दी मुख्यमंत्री बालिका पोशाक योजना। नौवीं कक्षा से बारहवीं कक्षा तक के छात्राओं को पोशाक हेतु एक हज़ार अनुदान देना, जो बजट 2019-20 में इसे पंद्रह सौ कर दिया गया। अगला है मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आयोजित दसवीं कक्षा के परीक्षा में प्रथम श्रेणी से पास सामान्य व ओबीसी वर्ग को छात्राओं को दस हज़ार रुपये की प्रति छात्रावास प्रोत्साहन दिया जाएगा मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के तहत। नेक्स्ट देखते हैं मुख्यमंत्री बालिका स्नातक मुख्यमंत्री नारी शक्ति योजना के तहत क्या है, तो प्रोत्साहन योजना में बालिका के स्नातक पास करने पर पच्चीस हज़ार रुपये की राशि। उद्देश्य क्या है कि महिलाओं को सामाजिक, संस्कृति एवं आर्थिक सशक्तिकरण बनाना है। एक ममता कार्यक्रम चल रहा है जिसमें सुरक्षित प्रसव एवं स्तनपान हेतु हो रहा है। नेक्स्ट चल रहा है मुख्यमंत्री अक्षर अंचल योजना, जो निरक्षर महिलाओं को छः माह में साक्षर बनाना है। अगला देखते हैं मुख्यमंत्री विवाह योजना। विवाह योजना के समय पाँच हज़ार की सहायता राशि जिनकी वार्षिक आय साठ हज़ार से कम हो उसे विवाह के समय पाँच हज़ार की सहायता राशि दी जाएगी मुख्यमंत्री विवाह योजना के तहत। अगला है मुख्यमंत्री अंतर्जातीय विवाह प्रोत्साहन योजना। अंतर्जातीय विवाह करने वाले नवविवाहित दंपति को प्रोत्साहन राशि के रूप में दो दशमलव पाँच जीरो लाख यानी ढाई लाख रुपया दिया जाएगा जो अंतर्जातीय विवाह करेगा उस नवविवाहित दंपति को। अगला है लक्ष्मीबाई सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना। ये बीपीएल परिवार या साठ हज़ार या उससे कम वार्षिक आय परिवार को अट्ठारह से पैंसठ वर्ष के विधवा को प्रति माह चार सौ रुपया दिया जाएगा लक्ष्मीबाई सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के तहत। नेक्स्ट देखते हैं गरीबी एवं बेरोजगारी निवारण संबंधित कौन कौन सी योजना चल रहा है बिहार में। पहला है बिहार ग्रामीण आजीविका परियोजना जीविका, जिसका प्रारंभ 2007 में हुआ था। अब मुख्य उद्देश्य था गरीबी उन्मूलन, अन्य सामाजिक आर्थिक स्थितियों में सुधार, महिला सशक्तिकरण, विश्व बैंक की आर्थिक सहायता से ये चलाया गया था जीविका। नेक्स्ट है सतत जीविकोपार्जन योजना, जिसका प्रारंभ कब हुआ था? 2018 में। उद्देश्य था रोजगार प्राप्ति में सहायता, लक्षित परिवारों को उद्यम संचालन हेतु प्रशिक्षण देना। नेक्स्ट था स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना। बारहवीं पास गरीब परिवारों को, छात्रों को आगे बढ़ने हेतु चार लाख तक सरकारी लोन था स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के बारहवीं पास गरीब परिवारों के लिए।
नेक्स्ट है कौशल विकास योजना, जिसका प्रारंभ 2017 में हुआ। दसवीं पास छात्र छात्राओं को प्रशिक्षण, उम्र है 15 से 25 वर्ष के बीच होना चाहिए था। ये 2017 में शुरू हुआ कौशल विकास योजना। अगला है मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता उत्तीर्ण भत्ता योजना, जिसका प्रारंभ 2016 में हुआ। पंजीकृत बेरोजगार युवाओं को आर्थिक सहायता प्रदान करना, प्रदेश में बारहवीं कक्षा करने वाले बेरोजगार युवक युवतियों को दो साल तक रोजगार न मिलने की स्थिति में एक हज़ार प्रति माह वित्तीय दिया जाएगा मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता उत्तीर्ण भत्ता योजना के तहत। अगला है मुख्यमंत्री श्रम शक्ति योजना। राज्य के बेरोजगार लोगों को कम ब्याज दर पर ऋण सुविधा उपलब्ध कराना मुख्यमंत्री श्रम शक्ति योजना के तहत। अगला है मुख्यमंत्री युवा युवा उद्यमी योजना, जो 1 जून 2021 से प्रारंभ हुआ है, मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना। अगला देखते हैं मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना। गरीब तथा बेरोजगार नागरिकों के लिए नए रोजगार के अवसर पैदा करना, तीन पहिया चार पहिया वाहन खरीदने पर एक लाख तक की सब्सिडी देना है मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के तहत, किसे? गरीब तथा बेरोजगार नागरिकों के लिए है। अगला है मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक रोजगार ऋण योजना। 18 से 50 वर्ष के बीच के आयु वाले अल्पसंख्यक जैसे बौद्ध, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पारसी को रोजगार शुरू करने हेतु पाँच लाख का ऋण उपलब्ध कराना है मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक रोजगार ऋण योजना के तहत। नेक्स्ट देखते हैं गरीब कल्याण रोजगार अभियान। आरंभ 20 जून 2020 को खगड़िया के तेलिहर गांव से प्रधानमंत्री द्वारा देश के छह राज्य बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड, उड़ीसा के 116 जिला का चयन किया गया। बिहार से 32 जिला शामिल है, जहां लॉकडाउन में बाहर से पच्चीस हज़ार या अधिक लोग वापस आए हैं, उसके लिए गरीब कल्याण रोजगार योजना शुरू किया गया है। किसके द्वारा? प्रधानमंत्री के द्वारा खगड़िया के तेलिहर गांव से। आरंभ कब हुआ था? तो 20 जून 2020 को। कोरोना सहायता योजना मोबाइल ऐप, कोरोना काल में तत्काल सहायता के लिए एक हज़ार सीधे बैंक खाते में ट्रांसफर आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा लॉन्च किया गया था कोरोना सहायता योजना मोबाइल ऐप। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री ग्रामीण एवं शहरी पेयजल निश्चय योजना, प्रारंभ 2016 में हुआ है। ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों में पाइप द्वारा गुणवत्तापूर्ण जल की उपलब्धता सुनिश्चित करना ये शुरू हुआ है। अब देखते हैं समाज कल्याण संबंधित कौन कौन सी योजना हुआ है। तो राज्य सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना, साठ वर्ष से अधिक आयु के असहाय विधवाओं विकलांग हेतु वार्षिक आय शहरी पचपन सौ से अधिक न हो तथा ग्रामीण पाँच हजार से अधिक न हो प्रति माह सामाजिक सुरक्षा के रूप में चार सौ रुपया दिया जाएगा। राज्य सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के तहत कितने? चार सौ रुपया, जिसको शहरी के लोगों को पचपन सौ से अधिक न हो आए और ग्रामीण वाला को पाँच हज़ार से अधिक न हो, साठ वर्ष से अधिक आयु के लिए असहाय विधवाओं विकलांग के लिए। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना, इसका प्रारंभ दो में हुआ था। साठ से उनासी आयु वर्ग के चार सौ रुपया प्रति माह तथा अस्सी या अधिक आयु वर्ग के पाँच सौ प्रति माह पेंशन दिया जाएगा, जिन्हें केंद्र या राज्य सरकार में कोई सामाजिक सुरक्षा पेंशन प्राप्त नहीं हो रहा हो। मतलब जिसे केंद्र या राज्य सरकार से कोई सामाजिक सुरक्षा पेंशन अगर प्राप्त नहीं हो रहा है उसे दिया जाएगा चार सौ और पाँच सौ मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना के तहत। नेक्स्ट है बिहार राज्य विकलांग सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना। किसी भी उम्र के 40 परसेंट उससे ज़्यादा विकलांग व्यक्ति को चार सौ रुपया प्रति माह का पेंशन दिया जाएगा बिहार राज्य विकलांग सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के तहत। नेक्स्ट है बिहार शताब्दी असंगठित कर्मकार एवं शिल्पकार योजना। मृत्यु या अस्थायी अपंगता की स्थिति में पचहत्तर हज़ार एवं आंशिक अपंगता की स्थिति में सैंतीस हज़ार पाँच सौ दिया जाएगा बिहार शताब्दी असंगठित कर्मकार एवं शिल्पकार योजना के तहत। अगला है प्रवासी मजदूर दुर्घटना योजना, यानी राज्य के बाहर कार्यरत 18 से पैंसठ वर्ष के असंगठित मजदूरों की मृत्यु होने पर एक लाख का वार्षिक लाभ दिया जाएगा प्रवासी मजदूर दुर्घटना योजना के तहत। नेक्स्ट देखते हैं पर्यावरण संबंधित क्या क्या है। तो जल जीवन हरियाली योजना चल रहा है, जिसका प्रारंभ 2019 में हुआ था। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा उद्देश्य जल संरक्षण एवं वृक्षारोपण को बढ़ावा ग्रामीण विकास विभाग द्वारा संचालित होता है जल जीवन हरियाली। कब है? 2019 से शुरू हुआ था। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा, जिसका उद्देश्य है जल संरक्षण एवं वृक्षारोपण को बढ़ावा देना। प्यार का पौधा अभियान बिहार ने चलाया था जल जीवन हरियाली मिशन के तहत पौधारोपण को बढ़ावा देने देने हेतु प्यार का पौधा अभियान। ऑर्गेनिक कॉरिडोर योजना, इसका प्रारंभ 2017 में हुआ था। 2017 में उद्देश्य गंगा के किनारे जैविक कृषि को बढ़ावा देना। वर्तमान में तेरह जिलों में लागू तथा आगे 25 और जिलों में करने का है ऑर्गेनिक कॉरिडोर योजना। अगला देखते हैं एस सी एस टी संबंधित कौन सी योजना चल रहा है बिहार में। तो एस सी एस टी उद्यमी योजना, उद्यमिता क्षेत्र में सहभागिता सुनिश्चित करना, प्रशिक्षण के लिए प्रति इकाई पच्चीस सौ तथा उद्यम स्थापित करने हेतु अधिकतम पचास हज़ार ब्याज मुक्त ऋण का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं मुख्यमंत्री एस सी एस टी मेधावी योजना, शैक्षिक उत्थान करना, दसवीं कक्षा में प्रथम श्रेणी लाने पर दस हज़ार देने का प्रावधान है। ये था बिहार में चलाया जा रहा है प्रमुख योजना कौन कौन सा था उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल था। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।